भारतिय बाजार में इलेक्ट्रिक वाहनों का क्रेज बढ़ता ही जा रहा है। यही वज़े है कि इस सेक्टर में सभी वाहन निर्माता कंपनी इंट्रेस्ट ले रहे हैं। इसी क्रम में दो पहिया वाहन निर्माता बजाज आटो ने भारतिय बाजार में अपडेटेड चेतक इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉंच कर दिया है। पजाज का मानना है कि नए इनोवेशन अधिक लोगों तक पहुँचने में मदद करेगा। किमी प्रतिघंटे की तुलना में 33 किमी प्रतिघंटे की टॉप स्पीड एड करता है। बजाज चेतक के प्रीमियम वेरियंट में नई 5 इंच की TFT स्क्रीन की पेशकश की गई है। इसके अलावा सेल्फ कैंसलिंग ब्लिंकर, बाइं और दाएं कंट्रोल स्विच, एक इलेक्ट्रोनिक हैंडल लॉक और एक सीट खोलने वाला स्विच दिया गया है। चेतक को और अधिक व्यावारिक बनाने के लिए इसके बूट स्पेस को भी बढ़ाया गया है। चेतक प्रीमियम में पेश की गई अन्य विशेशताओं में सेल्फ कैंसलिंग ब्लिंकर, पाएं और दाएं नियंत्रन स्विच, एलेक्ट्रोनिक हैंडल लॉक और सीट खोलने वाला स्विच शामिल है। मेटॉलिक बॉडी के साथ तयार किया गया है। इसे IP67 रेटेड वाटर रेजिस्टेंस मिलता है।